नमस्कार बहुत बहुत स्वागत है आपका पंजाब के सिर्मिया और मैं हूँ आपके साथ राकिश कुमार भारती होटल कमपनी लिमेटेड आई एस सील के मध्य परदीश के नर्मदा जिले में अपने नए होटल दा अबरोय नर्मला का उधगाटन किया इस सामारों में भारत के विदेश मंत्री डॉक्टर एस जसंकर भी सामिल हुए उधगाटन सामारों में विदेश मंत्री एस जसंकर ने कहा कि यह होटल नर्मदा छितर के लिए एक महतवपून उपलब्दी है उन्होंने कहा कि ये होटल परियटन को बढ़ावा देगा और अस्थानी लोगों के लिए रोजगार के अफसर पैदा करेगा ISCL के अधक्ष और प्रबंध निदेशक ससी थरूर ने कहा दा अबरोय नर्मला नर्मदा छेतर में एक अत्याधूनिक और लगजरी होटल है उन्होंने कहा कि ये होटल परियटकों और विवासियों को एक अरामदायक और व्यादगार अनुभव प्रतान करेगा दा अबरोय नर्मदा होटल में 120 कमरे सुईट हैं होटल में एक रेश्टराँ एक बार और एक स्विमिंग पूल और एक स्पा इसके साथ भी एक जिम भी है होटल का उद्गाटन नर्मदा जिले के लिए एक महतवपून घटन है यह होटल परियाटन को बढ़ावा देगा और स्थानी लोगों के लिए रोजगार के अफसर पैदा करेगा तूरिजम जो है पहले तो इंडियन टूरिस्ट आएंगे यह तो स्वाभाविक है हमारी जिम्मेबारी है कि हम प्रोज़शाइद करें होटल ग्रूपस को जो टूरिजम जो भी सुविदा लोगों को चाहिए कि जितना जल्द वो बने तूरिजम बढ़ेगी यहां के लोग जो हैं उनको भी लगना चाहिए कि जो भी प्रगति है उसके वो भी हिस्सेदार है कि उनको भी लाब हुआ और जो लोकल बच्चे जो आते हैं उनको अफसर मिलना चाहिए पिछले जब से यह Statue of Unity बना है, कि इसका कितना प्रभाव हुआ है, कितनी बड़ी टूरिजम डेस्टिनेशन बनी है, पहले अगल बगल के लोग आते थे, अब पूरे देश के लोग आते हैं यहां, अब लोग आते हैं यहां तो कम से कम एक रात, दो रात दो रुखना भी च चाहते हैं कि होटेल बने, सुविदा हो, तो हमारा जो हमारी जिम्मेबारी है कि हम प्रोटसाइद करें होटेल ग्रुप्स को, जो टूरिजम जो भी सुविदा लोगों को चाहिए, कि जितना जल्द से जल्द वो बने, तूरिजम बढ़ेगी, और उसके लिए जैसे मैंने समझाया कि हमें वो लोग चाहिए, कि अब इनका जो ट्रेनिंग अभी जो आप देख रहे थे, कुछ जो हैं फ्रन्ट आफिस का कॉर्स, कुछ जो हैं फूड और बेवरेज, उसकी सर्विंग कैसे करनी हैं, और एक तो है कि पबलिक को सुविदा मिले, पर उसका दूसरा प जो लोकल बच्चे जो आते हैं, उनका अफसर मिलना चाहिए, और हम बहुत कुछी की बात है, जो मेरे साथी जो हैं, उन्होंने चेक भी क्या कि कौन कौन से गाव के हैं लोग, तो यहीं अगर लोकल लोग जो हैं, यहां उनकी स्किल डवलपमेंट हो, यहीं उनकी रोजग होटेल भी बन रहा है, साथी साथ स्किल सेंटर भी बन रहा है, और यह अगले मुझे लगता है, एक साल के अंदर इसका पूरा परिणाम आप देख पाएंगे, अज़र फॉरेंट टूरिस्ट को बढ़ाने के लिए और क्या किया जाएगा, जैसे कि अभी इंडिया से तो बढ़ रहा है, तो इसका पॉरेंट टूरिस्ट जैसे बड़े और ज्यादा है, बहुत कम आ रहा है अगले, ऐसा है कि तूरिजम जो है, पहले तो इंडियन टूरिस्ट आएंगे, यह तो स्वाभाविक है, तो जितना एक किसम से इसका स्टाचू अव यूनिटी और जो है, जो यहां की जो नेचर, जो है, तो यह तूरिजम डेस्टिनेशन जो है, यह एक दिन में नहीं बनते, कि इसको मने हर साल कुछ नहीं पहलू देनी पड़ेगी, कुछ अडिशनल कुछ अट्राक्शन बनाना पड़ेगा, यह बढ़ रहा है, मैं खुद देख रहा तो आएंगे लोग मान के चली और जब मैं हमारे जो अमबसेडर आये थे ना, फॉरें अमबसेडर दिली से, वो जब आये थे यहां तो एक बार हम अब जैसे अब हमारे खुद कंपनी की बोर्ड आती हैं यहां, अपने मीटिंग करती हैं, अब फॉरें बोर्ड भी झाल